आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम लोग बात करेंगे उन आठ सीटों के बारे में जिस पर राजद इस बार हर हाल में चुनाव जीतने जा रही है। भले ही नीतीश कुमार इंडिया गठबंधन में रहे या ना रहे, उन आठ सीटों के बारे में बताएं उससे पहले आपको बता दें कि लगातार मीडिया में यह दावा किया जा रहा है कि नीतीश कुमार कभी भी इंडिया गठबंधन को छोड़ सकते हैं। वैसे आप सभी को स्पष्ट कर दें कि हमारे सभी सूत्र बता रहे हैं कि नीतीश कुमार कहीं नहीं जाने वाले हैं। नीतीश कुमार इंडिया गठबंधन के साथ बने रहेंगे। बात करें उन आठ सीटों की जिस पर राजद हर हाल में इस बार चुनाव जीतने वाली है, चाहे नीतीश कुमार साथ रहें या ना रहें। उसमें पहला नाम आता है सारण लोकसभा सीट का, जो राजद की हमेशा से पारंपरिक सीट रही है। दूसरा नाम आता है जहानाबाद लोकसभा सीट का, जहां राजद पिछले चुनाव में काफी कम वोटों के अंतर से चुनाव हारी थी। तीसरा नाम आता है अररिया लोकसभा सीट का, यहां भी राजद पिछले चुनाव में काफी कम वोटों के अंतर से चुनाव हारी थी। चौथा नाम आता है बक्सर लोकसभा सीट का। आपको बता दें कि 2020 के विधानसभा चुनाव में बक्सर लोकसभा सीट के अंतर्गत आने वाली सभी छह विधानसभा सीटों पर महागठबंधन ने जीत दर्ज किया था। पांचवा नाम आता है मधेपुरा लोकसभा सीट का, यहाँ भी राजद हमेशा से अपने दम पर चुनाव जीतता रहा है। छठा नाम आता है काराकाट लोकसभा सीट का, यहाँ भी अगर राजद चुनाव लड़ती है तो वह जरूर चुनाव जीतेगी, क्योंकि सीट के अंतर्गत आने वाली सभी छह विधानसभा सीटों पर महागठबंधन का कब्जा है। सातवां नाम आता है भागलपुर लोकसभा सीट का, जहां राजद मोदी लहर के बावजूद 2019 में चुनाव जीती थी। वहीं आठवां नाम आता है पाटलिपुत्र लोकसभा सीट का, यहां भी राजद 2019 के चुनाव में काफी कम वोटों के अंतर से चुनाव हारी थी। वैसे इस वीडियो पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, और अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।